नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel R B C with H S M के अंदर। जैसा कि कमेंट्स बॉक्स के अंदर काफ़ी कमेंट्स आ रहे थे कि सर ज्योमेट्री पर ज्योमेट्री पर वीडियो बनाओ और उसके मोस्ट इम्पोर्टेंट जितने भी क्वेश्चन है वो बताओ। तो आज हमने उन्हीं की सीरीज स्टार्ट की है, ज्योमेट्री के पार्ट स्टार्ट कर दिया हमने, ठीक है। उसके जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो हमने स्टार्ट कर दिए हैं। तो ज्योमेट्री के अंदर प्रश्नावली दस दे रखी है हमारे पास। प्रश्नावली कौन सी है? दस। प्रश्नावली दस है हमारे पास। और उसके अंदर जो प्रमेय दे रखी है वो प्रमेय सोल्व करवा रहा हूँ, क्योंकि इस प्रमेय के आने की संभावना बहुत ज़्यादा होती है। आपके बोर्ड एग्जाम में जो पेपर होगा उसमें तीन नंबर, कितने नंबर? तीन नंबर में ये प्रमेय फिट हो जाती है, ठीक है। तो वहाँ पर या तो ये क्वेश्चन आ जाएगा या इससे संबंधित कोई क्वेश्चन आने की संभावना हमेशा रहती है। तो आज ही सोल्व करते हैं इस प्रमेय को। प्रमेय क्या है देखिए, सिद्ध कीजिए दो बिंदुओं से, यानी दो बिंदुओं से समदूरस्थ यानी समान दूरी पर समदूरस्थ बिंदु का बिंदु पथ उन दोनों बिंदुओं को मिलाने वाले रेखा खंड का लंब समद्विभाजक होता है। ओके, तो करते हैं स्टार्ट इसके अंदर। तो सबसे पहले देखो जो डायग्राम बनेगा, क्योंकि हर प्रमेय के अंदर एक डायग्राम बनता है तो डायग्राम बनाना जरूरी होता है, उसी के अनुसार वो सवाल हल किया जाता है। तो हम दो बिंदु ले लेंगे। देखो दो बिंदुओं में देखो पहला बिंदु तो ये ले लिया मैंने, पहला बिंदु ए, ठीक है, दूसरा बिंदु बी, यहाँ पे ये बिंदु ए है मेरे पास और ये बिंदु बी है मेरे पास। प्रेमी प्रेमी ये बोलती है कि इन दोनों को मिलाने वाला, पहली बात तो इन दोनों से समदूरस्थ बिंदु, इन दोनों बिंदु ए और बी से समदूरस्थ बिंदु कोई बिंदु पी है हमारे पास। क्या है बिंदु कोई पी, ये पी ले लिया हमने। ओके, बिंदु पी इन ए बी बिंदुओं को मिलाने वाले रेखा खंड का लंब समद्विभाजक होगा, वो हमें सिद्ध करना है। तो बिल्कुल आसान है देखो, तो क्या करेंगे इसके अंदर हम पहले मिला देंगे इनको, ये लीजिए मिला दिया। फिर हमने ये रेखाखंड खींच दिया। ओके, ये रेखाखंड हमारे पास एम के रूप में होगा। किसके रूप में हो जाएगा? ये हमारे पास एम के रूप में हो जाएगा। ये लीजिए, और ये बिंदु पी है ना, एक रेखा होगी हमारे पास एल, यानी एल रेखा पर स्थित है। ओके, एल रेखा पर बिंदु क्या है? पी। ए और बी से क्या ये समदूरस्थ बिंदु है। तो हमें सिद्ध क्या करना है कि ये जो P बिंदु है, ओके, ये ए बी पर, यानी P से जो बिंदु पथ गुजरेगा, एल रेखा पर जो जा रहा है सीधा, वो P बिंदु से भी गुजरेगा, यानी पी एम इस ए बी पर लंब है, हमें ये सिद्ध करना है। तो समझना देखो क्या करना है इसके अंदर। स्टार्टिंग में देखो, कोई भी प्रमेय जब सिद्ध करते हैं तो उसके अंदर दिया गया जो पार्ट है हमारे पास वो लिखा जाता है, दिया है, दिया है लिखते हैं, ठीक है। दिया गया हम क्या है, दो बिंदु, दो बिंदु ए और बी है, बी है, जिनसे, जिनसे समदुरस्थ, समदुरस्थ, जिनसे समदुरस्थ कोई बिंदु P है, कोई बिंदु P है जिससे समदुरस्थ है, तो उससे क्या हो जाएगा, P और PB यानी AP, जिससे AP बराबर हमारे पास क्या हो जाएगा, BP। ये हमें ऑलरेडी दे रखा है, यानी AP और BP ये दोनों हमें बराबर ही दे रखे हैं। फिर आ जाइए आप, दिया गया हो गया, फिर आ जाइए आप, सिद्ध करना है, क्या सिद्ध करना है हमें वो भी लिखना होगा, सिद्ध करना है। सिद्ध क्या करना है, देखिए सिद्ध हमें करना है पीएम, पीएम लंब AB, या फिर आप ऐसे भी लिख सकते हो, या पीएम पीएम, ठीक है ना, AB का लंब समद्विभाजक है, AB का लंब समद्विभाजक, समद्विभाजक है, ये हमें सिद्ध करना है। फिर अगर किसी डायग्राम में, किसी सवाल में प्रमेय के अंदर कोई रचना है, कोई नई चीज़ करनी पड़े हमें, ठीक है, तो वो रचना में लिखी जाती है, तो रचना लिखेंगे। फिर रचना में क्या देख लिखेंगे कि हमने जो एम बिंदु लिया है ना, एम, ये ए और बी का क्या है, समद्विभाजक। यानी रचना में देखो क्या करेंगे, ये जितने बिंदु हैं इन सबको मिलाया हमने रचना के अंदर। क्या किया हमने, मिलाया। तो लिख देंगे ए बी, ए बी को मिलाया, ऐसे लिख देंगे ए और बी को मिलाया, ए और बी को मिलाकर मिलाकर इनका समद्विभाजन किया, समद्विभाजन किया, समद्विभाजन कर दिया हमने। समद्विभाजन करने का मतलब है जितना हमारे पास ए एम होगा, ठीक है, उतना ही कितना होगा, बी एम होगा। ये दोनों क्या हो जाएंगे, बराबर। ओके, तो अब समझना, देखो समद्विभाजन किया जिससे, लिख देते हैं वो भी, जिससे ए एम बराबर बी एम प्राप्त हुआ, बी एम प्राप्त प्राप्त हुआ। और फिर हमने इसी ए पी और बी पी को मिलाया, ए पी और बी पी को मिलाया, बी पी को मिलाया, ये लिख दिया हमने रचना के अंदर। ओके, ये हो गया हमारे पास रचना का पार्ट। फिर आ जाइए आप जो सिद्ध करना है, ठीक है ना, मेन चीज है उपपत्ति। उपपत्ति जो हमारा लास्ट है जो, ठीक है, उपपत्ति है। अब जो इसका जो मेन पार्ट है वो हम उपपत्ति के अंदर लिखेंगे कि वास्तव में इसको सिद्ध कैसे करना है, क्या करना है, समझना। देखो उपपत्ति में क्या लेंगे, त्रिभुज, त्रिभुज A M P, A M P और त्रिभुज बी एम पी में, बी एम पी में, इन दोनों त्रिभुजों को हम क्या करेंगे, सर्वांग सम सिद्ध करेंगे। यानी ए एम पी और बी एम पी, इन दोनों त्रिभुजों को क्या करना है हमें, सर्वांग सम सिद्ध करना है। तो बिल्कुल आसान है। देखो कौन कौन बराबर दे रखा है हमें, हमें ए एम, हम जो दे रखा है ना पहले वही लिख लेंगे, ठीक है। पहले लिख लेंगे ए पी बराबर बी पी, ये हमें दे रखा था, दिया है, तो क्या लिख देंगे, दिया है, ये मैं ऑलरेडी दे रखा था, ठीक है। और ए एम और बी एम ये हमने रचना से प्राप्त किया है। किससे प्राप्त किया? रचना से। ओके, फिर जो पी एम है हमारे पास, पी एम बराबर पी एम, ये उभयनिष्ठ भुजा है दोनों त्रिभुजों में। क्या है ये? उभयनिष्ठ भुजा। उभयनिष्ठ भुजा है तो क्या होगी? दोनों बराबर होंगे, इसीलिए ठीक है सर्वांग समता का नियम, सर्वांग सर्वांग समता का नियम, कौन सा नियम लग जाएगा? तीनों भुजाएं बराबर कर दी तो triple S, triple S C, triple S से क्या होगा? त्रिभुज, ठीक है। यहां लिख देता हूं बाकी का पार्ट आपको दिख जाएगा आसानी से, ठीक है, समझना। सर्वांग समता का नियम एस एस से, ठीक है, ट्रिपल एस से त्रिभुज A M P, A M P, A M P सर्वांग सम हो गया किसके? त्रिभुज बी एम पी के। अब ये सर्वांग सम है तो इनके संगत कोण भी क्या होंगे? बराबर बराबर। तो हम ये वाले कोण ले लेंगे क्योंकि लंब यहीं पर है हमारे पास, यहीं से करना है, इसीलिए सर्वांग सम है, इसलिए कोण ए एम पी बराबर कोण B M P, B M P बराबर हो जाएंगे। क्या हो जाएंगे इसके अंदर? बराबर बराबर। समीकरण फर्स्ट ले सकते हैं यहाँ पर। अब समझना, इसी ए बी रेखा पर दो कोण बन रहे हैं हमारे पास, कौन कौन से बन रहे हैं? कोण ए एम पी प्लस कोण B M P, B M P, और इनका योगफल 180 डिग्री होगा। क्यों होगा? क्योंकि दोनों ही क्या है? रेखिक युग्म कोण है। क्या है ये? रेखिक युग्म कोण। और जो रेखिक युग्म कोण होते हैं उनका योगफल कितना होता है? 180 डिग्री होता है। एक रेखा पर दो कोणों का जो युग्म होता है उसको हम रेखिक युग्म कोण कहते हैं, और रेखिक युग्म कोणों का योगफल 180 डिग्री होता है। ओके, अब देखो दोनों कोण क्या है? परस्पर बराबर बराबर है। दोनों कोण क्या है? परस्पर बराबर बराबर। ये इसके बराबर, ये इसके बराबर है, ठीक है। तो क्या करेंगे हम? ए एम पी ले लेंगे, कोण ए एम पी प्लस इस B M P, B M P का मान भी क्या ले लेंगे? ए एम पी, कोण ए एम पी बराबर 180 डिग्री हो गया हमारे पास। अब ये कितने हो गए? दो कोण ए एम पी हो गए हमारे पास, दो बार हो गई ए एम पी एम पी, तो दो कोण ए एम पी बराबर 180 डिग्री। अब देखो ये दो कोण एएमपी के साथ गुणा में तो उधर जाकर भाग लग जाएगा, तो आपके पास कोण एएमपी का मान कितना आ गया, कोण एएमपी बराबर आ गया 180 में दो का भाग देंगे, 180 डिवाइडेड बाई टू, काट देंगे तो कितना आ जाएगा 90, बराबर आ गया 90 डिग्री। कितना आ गया हमारे पास 90 डिग्री। यानी इसका मतलब क्या, कोण क्या हुआ कि कोण जो एम पी हमारे पास, कोण ए एम पी बराबर होगा कोण बी एम पी बराबर 90 डिग्री। अगर ये दोनों कोण नब्बे नब्बे डिग्री के हैं तो ये दोनों कोण इस पीएम रेखा के द्वारा बनाए गए, एक कोण इधर बनाया गया, एक कोण उधर बनाया गया। इसका मतलब क्या हुआ कि जो पीएम है वो किस पर लंब हो जाएगा, ए बी पर। यहाँ लिख देंगे इसीलिए, इसीलिए पीएम लंब होगा किस पर, ए बी पर, ए बी पर। और हमें यही तो सिद्ध करना था भाई, समद्विभाजन तो हमने क्या रचना में ले लिया था, तो इस ए बी का समद्विभाजक बिंदु क्या है, एम, ठीक है, और इस एम पर ही नब्बे नब्बे डिग्री के कोण भी बन रहे हैं, तो ये पीएम रेखा इस ए बी पर क्या सिद्ध हो जाएगी, लंब। इसका मतलब क्या है कि ये जो पीएम होगा वो ए बी पर क्या हो जाएगा, लंब समद्विभाजक सिद्ध हो जाएगा। और इसी के साथ ये प्रमेय भी कंप्लीट हो जाएगी। इसके बाद हमें केंद्रक के माध्यिकाओं को दो अनुपात एक में विभाजित करता है, ये प्रमेय लेकर आएंगे। तो आप हमारे वीडियो पर बने रहें। आपने वीडियो पूरा देखा, इसके लिए थैंक यू वेरी मच।